स्वागत है आपका आपके अपने ही YouTube channel market scientist में। और आज के इस एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं टाटा मोटर्स स्टॉक के बारे में। इस स्टॉक को डिस्कस करें इससे पहले जो भी लोग टेलीग्राम से नहीं ऐड हैं, अगर आप इस चैनल के बेनिफिशरी होना चाहते हैं, जो भी बेनिफिट्स है उसको लेना चाहते हैं, तो आप टेलीग्राम से जुड़ सकते हैं, जहां आपको जो भी अपडेट्स हैं वो डायरेक्टली आपको इस ग्रुप में शेयर किया जाता है। इस समय टाटा मोटर के स्टॉक को डिस्कस करें इससे पहले एक इंटरेस्टिंग फैक्ट दिखाऊं। अगर मंथली हिस्टोरिकल चार्ट को देखेंगे इस स्टॉक के अंदर तो देखें तो ये stock around more than four times देखें तो ये स्टॉक 80% से लेकर के 50% तक करेक्ट होते हुए दिखा है। 50% टू 80% तक का करेक्शन दिखा है। यहाँ देखेंगे स्टॉक 2008 के जो क्रैश थे उसमें मोर देन 80% करेक्शन दिखा। 2012 में अगर आप देखें तो स्टॉक का 50% करेक्शन दिखा। अगेन 2016 में स्टॉक 50% करेक्ट होते हुए दिखा। और 2019-20 के नियर अराउंड देखें जहां कोरोना का इंपैक्ट था वहां अगेन स्टॉक यानी टू टाइम्स, ये 2008 के क्रैश में मोर देन 80% और कोरोना में मोर देन 80 अराउंड 87% तक का डाउन ट्रेंड हमने इस स्टॉक में आते हुए दिखा है। तो वोलेटिलिटी तो आप समझ सकते हैं कि इस स्टॉक में काफी ज्यादा है। इस समय ये स्टॉक जो ट्रेंड में बना हुआ है उसका सबसे बड़ा कारण क्या है, इलेक्ट्रिक व्हीकल का जो डिमांड है वो कंटिन्यूअस बढ़ते जाना और गडकरी के तरफ से भी हमने बड़े बयान दिखे जहां एग्रेसिवली इस इम्पैक्ट को और आगे ले जाने की मुहिम सरकार के द्वारा चलाई जा रही है। इस समय देखेंगे analyst remain bullish on Tata Motors as company drives in Tiago EV. यहाँ देखेंगे कंपनी ने टियागो लॉन्च किया है जो मिड रेंज इलेक्ट्रिक व्हीकल है, जो मिड रेंज फैमिली है उसके लिए अफोर्डेबल होने वाली है और लॉन्चेज करी है around ten thousand electric car India के अंदर। और जैसे जैसे डिमांड आएगा इसको और बढ़ाते जाएगी। और इसी के साथ देखें तो बीएनएस, बीएनपी परिवास ने इसके टारगेट 565 के दिए हैं। यहाँ देखेंगे टारगेट प्राइस ऑफ 565, जबकि इस समय स्टॉक 400 के नियर अराउंड ट्रेड होते हुए दिख रहा है। इस स्टॉक में जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर हैं वो कंटिन्यूअस अपने होल्डिंग को बढ़ा रहे हैं। यहाँ आप देखेंगे कि अराउंड सितंबर 2021 के बाद से जो डोमेस्टिक इन्वेस्टर है उसका कंटिन्यूअस होल्डिंग बढ़ते हुए दिख रहा है। वहीं देखिए अगर इस स्टॉक में तो जो एफआई हैं वो इस समय थोड़ा बहुत अपने होल्डिंग्स को कम करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि अभी भी देखें तो सितंबर 21 से जो है वो होल्डिंग ज्यादा ही है। तो इस समय इस स्टॉक में जो इलेक्ट्रिक व्हीकल डिमांड है उसको लेकर के काफी ट्रेंड दिख रहा है, जिसको लेकर के एनालिस्ट भी बुलिश है।
टेक्निकली स्टॉक काफी वीक रहा है, अंडर परफॉर्मिंग रहा है। जहां निफ्टी ऑटो ने रिटर्न दी है मोर देन 20% तक का, वो रिटर्न देखिए अगर इस स्टॉक के सिक्स मंथ के इस इंडेक्स का, वही ये स्टॉक करेक्ट होते हुए दिखा है 10%। यहाँ देखेंगे 10% करेक्शन। पिछले वन मंथ में स्टॉक में देखें तो अराउंड 40% तक का करेक्शन दिखा, लेकिन यहाँ ऑटो इंडेक्स भी देखेंगे तो करेक्ट होते हुए दिखा है। इस समय इस स्टॉक के चार्ट को अगर आप देखें तो ये एक डेली टाइम फ्रेम का चार्ट है, जहां आप आसानी से समझ पाएंगे कि ये जो प्राइस जोन आपको दिख रहा है नियर थ्री एटी और फोर हंड्रेड का, ये एक मेजर सपोर्ट है। और इस समय जो रेजिस्टेंस देखेंगे वो अराउंड फोर ट्वेंटी सिक्स के आसपास का है। तो ये जो ट्रेडर हैं वो इस लेवल के ऊपर ही बाइंग करेंगे, जहां आपका एसएल जो है अराउंड 405 के नियर अराउंड का एसएल होना चाहिए और जो टारगेट है वो अराउंड 460 का पहला टारगेट आना चाहिए और दूसरा टारगेट देखें तो 500 प्लस तक का दिखना चाहिए। इजीली टारगेट ये ट्रेडर के लिए 426 से पहले बाइंग नहीं करेंगे। लेकिन जो निवेशक हैं, लेकिन जो इन्वेस्टर हैं, उनके लिए ये एक अपॉर्चुनिटी है। अगर ऑलरेडी इन्वेस्टेड हैं तो क्वांटिटी आपको पता ही है, मैं हमेशा एक ही बात कहता हूं कि हमेशा जो आपका क्वांटिटी होना चाहिए किसी भी स्टॉक के अंदर जो एक्सपोजर होना चाहिए, वन स्टॉक में more than five to eight percent से ज्यादा होल्डिंग नहीं रखेंगे। इसके साथ ही टेक्निकली इस स्टॉक को अगर हिस्टोरिकल रिटर्न से अगर आप देखें तो लास्ट टाइम हमने क्या देखा था, अभी मैं आपको दिखाऊं। लास्ट टाइम इस स्टॉक में हमने क्या देखा था कि ये जो कंसोलिडेशन रही थी, यहां आप देखेंगे आ, सेम कंसोलिडेशन जो हमने देखा था यहाँ, यही कंसोलिडेशन इस समय देखेंगे यहाँ आपको दिख रहा है। इससे पहले सेम कंसोलिडेशन हमने ये देखा, यहाँ इस कंसोलिडेशन को स्टॉक ने ब्रेक करा और जो रिटर्न रहा अराउंड 50% तक के रिटर्न्स दिए थे, वो भी महज देखेंगे तो अराउंड टू थ्री मंथ के ड्यूरेशन में भी। यहाँ इस कंसोलिडेशन को ब्रेक किया और स्टॉक ने अराउंड 13% तक के डाउन ट्रेंड दिखा है। अगेन स्टॉक देखेंगे तो एक ये जो फेज है ये एक कंसोलिडेट फेज में ट्रेड होते हुए दिख रहा है। इस कंसोलिडेशन को ब्रेक करती है तो इजीली यहां से रिटर्न देखिए तो आपको 50% तक के रिटर्न्स देखने को मिलने वाले हैं। मैं इस कंसोलिडेशन से बात नहीं करूंगा, मैं अगर इस कंसोलिडेशन से भी आपको दिखाऊं तो यहां से अगर आप 50% रिटर्न लेते हैं, यहां से 50% आप रिटर्न लेते हैं तो अराउंड जो टारगेट नियर अराउंड निकल के आ रहा है वो टारगेट इस स्टॉक में आप देखेंगे कि 700 प्लस के लेवल आपको आते हुए दिख रहे हैं। इसके लिए अगर ड्यूरेशन की बात करें तो मैक्सिमम वन ईयर का ड्यूरेशन होने वाला है और एज पर टेक्निकल 700 तक के लेवल आपको श्योरली इस स्टॉक में दिखने को मिलने वाला है। क्योंकि ये अगर हिस्टोरिकल चार्ट के द्वारा ही अगर आप देखें तो ये 700 तक के लेवल्स इजीली इस स्टॉक में निकल के आते हैं। तो जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हैं वो बिल्कुल इस डाउन ट्रेंड से पैनिक नहीं करेंगे, क्योंकि ऑलरेडी हमने आपको दिखाया कि stock more than four to five times हमने देखा कि स्टॉक अराउंड 50% से लेकर के 80% तक का करेक्शन इस स्टॉक में दिखा है। ये हाई वोलेटाइल स्टॉक है। ट्रेडर की बाइंग जोन अराउंड 420 के ऊपर ही होनी चाहिए और जो निवेशक हैं वो बने रहेंगे for target of 700 plus. Thank you.